हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका DMarketing Wall में। मेरा नाम है अभिषेक। दोस्तों आज की वीडियो का हमारा टॉपिक है best WordPress hosting provider. तो दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताने जा रहा हूं एक बहुत ही कमाल का WordPress hosting provider. तो गाइस इस वीडियो को एंड तक जरूर देखते रहे और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको एक Discount Link भी प्रोवाइड करूंगा जहां से आपको 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट देखने को मिलेगा। कंपनी तो आपको 65% का डिस्काउंट दे ही रही है और हमारे लिंक के थ्रू आपको एक्स्ट्रा 10% डिस्काउंट और देखने को मिलेगा, यानी कि 75% का टोटल डिस्काउंट। तो दोस्तों इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना ताकि आपको क्लियर हो जाए कि आपको कौन सा होस्टिंग प्लान परचेस करना है और कितने टाइम के लिए परचेस करना है। तो दोस्तों इससे पहले हम वीडियो स्टार्ट करें, जल्दी करें चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को प्रेस ताकि जब भी मैं कोई वीडियो अपलोड करूं नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं।
ओके गाइस, तो डिस्क्रिप्शन में दिए गए Discount Link पे आप जैसे क्लिक करेंगे तब आप पहुंच जाएंगे इस वेबसाइट पर जो कि है bluehost.in। अब गाइस डिस्क्रिप्शन में दिए गए Discount Link पे आपको क्लिक करने से फायदा ये होगा कि आपको मिलेगा टोटल 65 प्लस 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट, जो कि वो 10% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट है वो आपको हमारे लिंक के थ्रू मिल जाता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपको टोटल 75% का डिस्काउंट मिल जाएगा उस लिंक के थ्रू। तो ये आपका बेनिफिट रहेगा Discount Link का। और इसके अलावा हम यहाँ पर इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं best WordPress hosting provider. अब गाइस आपके सामने वेबसाइट ओपन है, आपको पता है हम किस चीज के बारे में बात करने वाले हैं। हम बात करने वाले हैं Bluehost के बारे में। ठीक है, अब Bluehost ही क्यों गाइस? Bluehost के बारे में कुछ भी बात करने से पहले सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा कि वर्डप्रेस कंपनी, हम यहां पर क्या बात कर रहे हैं, best WordPress hosting provider. और वर्डप्रेस कंपनी खुद ये बोल रहे हैं कि वर्डप्रेस पे बनी हुई वेबसाइट के लिए सबसे अच्छा जो होस्टिंग है वो है Bluehost. ठीक है, मैं आपको उसका प्रूफ दिखाता हूं। हमने ओपन कर लिया wordpress.org यानी कि वर्डप्रेस की ऑफिशियल वेबसाइट, और यहां पर जाएंगे डाउनलोड्स एंड एक्शंस पे और यहां पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा होस्टिंग का। तो यहां पर हम जाके देखेंगे तो यहां पर आप देख सकते हो Bluehost को टॉप पे रेकमेंड किया है। ठीक है, तो ये एक सबसे बड़ा प्रूफ है कि वर्डप्रेस कंपनी खुद Bluehost को रेकमेंड कर रही है। सिर्फ यूट्यूबर्स या फिर आ, आप जो एड्स देखते हो Bluehost, सिर्फ वही एक रीजन नहीं होता Bluehost को परचेस करने का। इसके अलावा बहुत सारे रीजन है जिसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं, लेकिन जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट रीजन है वो ये है कि वर्डप्रेस कंपनी खुद रेकमेंड कर रही है और इसी वजह से मैंने भी जो है इस Bluehost को बहुत परचेस किया। मैं अगर अभी क्या रिसेंट बताऊं तो 128 वेबसाइट है जिसके अंदर एक्टिव वेबसाइट जो अगर मैं कहता हूं, जिसमें मतलब एक्टिव तो सारे ही है, लेकिन जो जिस पर नॉर्मली काम चल रहा है वो 126 वेबसाइट्स है और 126 वेबसाइट्स मेरे पास है। और ये जो है इसके अंदर सिर्फ 27 वेबसाइट जो है वो मेरे हैं, ठीक है, बाकी सारे मेरे क्लाइंट्स के हैं। ठीक है, तो आप यहां पर समझ सकते हो 128 वेबसाइट हमारे पास टोटल है और 101 वेबसाइट जो है वो मेरे क्लाइंट्स के। तो यहां पर इतने सारी होस्टिंग, इतने सारे वेबसाइट Bluehost बनाने का सबसे बड़ा रीजन यही है कि कंपनी खुद रिकमेंड करती है और मेरा खुद का जो एक्सपीरियंस है आठ सालों का, ठीक है। अब इसमें से छह साल से मैं bluehost यूज कर रहा हूँ, ठीक है। अब टोटल मेरा जो एक्सपीरियंस रहता है वो है आठ साल का, यानी कि 2015 से लेकर अगर मैं बात करूं अभी जो है हम बात कर रहे हैं 2023 में, ठीक है। इतने सालों से मैंने अलग अलग होस्टिंग्स यूज किया है, ठीक है, और उसके अंदर मुझे सबसे बढ़िया जो परफॉर्मेंस देखने को मिली है वो है bluehost का। अब आप सोचोगे कि यार सिर्फ bluehost की बात ही क्यों कर रहा है बंदा, कुछ ना कुछ यहाँ पर। गाइस सिर्फ bluehost की बात नहीं कर रहा हूं, यहां पर WPX एक और अच्छा ऑप्शन रहता है, ठीक है। अगर आप WPX के साथ जाना चाहते हैं तो WPX का भी जो Discount Link है मैं आपको प्रोवाइड करा दूंगा, ठीक है। लेकिन WPX की प्राइसिंग थोड़ी सी हायर साइड में रहेगी, ठीक है। बाकी परफॉर्मेंस में आपको कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी, ठीक है। आप WPX भी जो है कमाल की वेब होस्टिंग है, तो आप वहां से भी, हालांकि मैं उसको यूं थोड़ा प्रॉपरली कहूं तो मैनेज्ड WordPress Hosting है, ठीक है। लोग WPX के पास इसलिए जाते हैं क्योंकि उन्हें मैनेज्ड WordPress Hosting चाहिए। अब वही मैनेज्ड WordPress Hosting आपको bluehost में भी मिल जाता है। bluehost में आपको WordPress Hosting भी मिलता है और वेब होस्टिंग भी मिलता है, यानी कि शेयर्ड होस्टिंग भी मिलता है, डेडिकेटेड होस्टिंग मिलता है, VPS होस्टिंग मिल जाता है, सब कुछ है bluehost के पास, ठीक है। और जो किसी के पास नहीं है वो है WooCommerce होस्टिंग, वो भी bluehost के पास है, ठीक है। और तीन साल से bluehost ने सबसे ज्यादा जो काम किया है वो किया है WooCommerce होस्टिंग पर। हालांकि जो WordPress Hosting है उसका उस पर तो पहले से ही bluehost टॉप पे चल रहा है, ऊपर से अभी WooCommerce होस्टिंग का ओनली वन एंड ओनली जो प्रोवाइडर है वो है bluehost, ठीक है। तो WooCommerce होस्टिंग पे अगर आप लेना चाहते हैं एक बड़े से ई कॉमर्स वेबसाइट्स के लिए तो आप bluehost से ले सकते हैं। हालांकि ई कॉमर्स वेबसाइट तो शेयर्ड होस्टिंग में ही बन जाता है, WordPress Hosting बन जाता है, मैनेज WordPress Hosting बन जाता है और WooCommerce में, जिसमें चाहो उसमें आप ई कॉमर्स वेबसाइट बना सकते हो। लेकिन प्रॉपर कंपैटिबिलिटी, 20 से ज्यादा पेमेंट गेटवेज और जीरो ट्रांजैक्शन फीस के साथ आपको मिलता है। जीरो ट्रांजैक्शन फीस यानी कि आपको किसी पेमेंट गेटवे को किसी भी एक्स्ट्रा तरह के चार्जेस पे नहीं करने पड़ते। टू परसेंट थ्री परसेंट जो चार्जेस रहते हैं अलग अलग पेमेंट गेटवे का अपने अपना रहता है, वो यहां पर आपको नहीं देना पड़ता है, ठीक है। तो इसलिए WooCommerce जो है कहीं ना कहीं उसका बहुत बड़ा एग्जिस्टेंस अब आने वाले टाइम में आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। चलिए अब इन सब बातों को साइड में रहते हैं, हम बात करने जा रहे हैं कि best WordPress hosting provider, ठीक है। तो उसका एक रीजन तो ये है, और दूसरी बात मैं अगर बताऊं तो छह साल में मुझे इसका जो अप टाइम मिला है ना, अगर मैं आपको ये बोल दूं, क्लियरली बोल दूं कि मुझे हंड्रेड परसेंट अप टाइम मिला है, तो आप में से शायद कोई यकीन नहीं करेगा कि हंड्रेड परसेंट अप टाइम किसी को कैसे मिल सकता है। गाइस देखो, हंड्रेड परसेंट अप टाइम का मतलब ये होता है, देखो मैं ये नहीं कह रहा हूं कि इसमें आपको हमेशा जो आपकी वेबसाइट पिछले छह साल से मेरी वेबसाइट हमेशा लाइव रही है, एक सेकंड के लिए भी डाउन नहीं गया होगा, मैं ऐसा नहीं बोलूंगा, ऐसा तो खुद bluehost कंपनी भी नहीं बोलेगी, ठीक है। लेकिन मेरे ऐसा कहने का मतलब ये है कि मुझे कभी भी रियलाइज नहीं हुआ है ना। मेरे क्लाइंट्स के वेबसाइट्स पर लाखों में ट्रैफिक आता है, लाखों में। आपको देखोगे तो उसके अंदर ब्लॉग सबसे ज्यादा है, सबसे ज्यादा जो है ब्लॉगर्स है, ठीक है। इतना सारा ट्रैफिक आता है और खासकर बॉलीवुड के जो ब्लॉग्स है उसके अंदर इतना ज्यादा ट्रैफिक आता है। और जो इवेंट ब्लॉगिंग करते हैं जैसे कि दिवाली होली पर जो एसएमएस वगैरह जो बनाते हैं, उस उन लोगों के जो ब्लॉग पर इतना ट्रैफिक आता है ना भर भर के।
कभी भी किसी भी क्लाइंट ने ये नहीं बोला कि उनको कोई दिक्कत आ रही है, ठीक है, किसी भी क्लाइंट ने नहीं बोला। तो वो जो चीज है ना वो bluehost से मिलता है। और इसका सबसे बड़ा रीजन है कि मार्केट में सबसे ज्यादा रैम प्रोवाइड करने वाली कंपनी भी bluehost है, है ना। तो वो एक सबसे बड़ा रीजन रहता है, क्योंकि एक टाइम पे जब बहुत ज्यादा ट्रैफिक आती है ना, आपने देखा होगा गवर्नमेंट वेबसाइट्स बंद हो जाती है, क्रैश हो जाती है। क्यों? क्योंकि उनका सर्वर इतना लोड नहीं ले पाता जब एक साथ बहुत सारे बच्चे रिजल्ट देखने आते हैं। तो वैसे ही एक साथ बहुत ज्यादा जब ट्रैफिक आता है तो संभालने के लिए रैम चाहिए होता है, ठीक है। जो वो रैम और इनपुट आउटपुट प्रोसेस चाहिए होता है वो सिर्फ और सिर्फ WordPress hosting में मिलती है डेडिकेटेडली, और वो चीज जो है सबसे बढ़िया ऑप्टिमाइजेशन उसका आपको देखने को मिलेगा bluehost में, ठीक है। तो वो चीज की वजह से यहां पर जो है एक साथ ट्रैफिक को हैंडल कर लेता है और ऊपर से आपको अनलिमिटेड बैंडविड्थ मिल जाता है, मतलब मंथली ट्रैफिक भी आपका अनलिमिटेड है, ठीक है। तो ये सारे चीजों को जब हम एक साथ देखते हैं ना तो हमें इतने ज्यादा फीचर्स और कहीं भी नहीं मिलता with free domain, with Cloudflare CDN and SSL certificate, ठीक है। तो ये सब कुछ हमें फ्री मिलता है और वो भी सभी प्लान्स के साथ, है ना। तो ये एक ओवरऑल मतलब मैंने आपको बता दिया कि क्या रीजन रहता है bluehost को ज्यादा परचेस करने का, ज्यादा यूज करने का। सबसे ज्यादा बिकने वाला होस्टिंग जो है आज की डेट में बात करूं तो bluehost ही है। क्यों? क्योंकि उसका सबसे बड़ा रीजन ये है कि bluehost का जो फाउंडेशन है ना वो बहुत ही स्ट्रांग रहा है हमेशा से। अब ये सब तो बात हो गई इस परफॉर्मेंस की। अब सबसे इंटरेस्टिंग चीज मैं आपको बताने वाला हूं, हम ओपन करते हैं शेयर्ड होस्टिंग और हम एक पेज में ओपन करते हैं WordPress hosting, ठीक है। अब ध्यान से सुनना, क्योंकि bluehost का फाउंडेशन बहुत ही तगड़ा है। हमने अक्सर नोटिस किया होगा कि अगर किसी चीज का फाउंडेशन बहुत तगड़ा होता है ना तो बार बार उस पर खर्चा नहीं करना पड़ता है, उस पर कम, बहुत कम खर्चा आता है, है ना। अगर किसी चीज का फाउंडेशन ही बहुत खराब हो तो बार बार उस पर खर्चा करना पड़ता है, है ना। तो वो एक बहुत बड़ा डिफरेंस होता है। तो अब मैं बताता हूं कि यहां पर आपकी प्राइसिंग कैसे कम होगी। गाइस देखो, सबसे पहले हम ओपन करेंगे शेयर्ड होस्टिंग। आप ऊपर देख सकते हो शेयर्ड होस्टिंग प्लान ओपन कर रहा हूं, तो यहां पर आपके पास है बेसिक, बेसिक, चॉइस प्लस, ठीक है, और प्रो। ऑनलाइन स्टोर मतलब वो वूकॉमर्स वाला जो उन्होंने उसके बीच में डाल दिया है, हालांकि हमें इस पर ध्यान नहीं देना है। बेसिक और चॉइस प्लस हम देख लेते हैं। प्रो प्लान हाई ट्रैफिक के लिए है, क्योंकि एक साथ जब बहुत ज्यादा ट्रैफिक आता है तो यहां पर आपको चार जीबी रैम मिलता है, चॉइस प्लस में आपको तीन जीबी रैम मिलता है, लेकिन पांच सौ रुपए का फर्क आ गया अब इस दोनों चीजों में, ठीक है। तो इतनी सी बात के लिए पांच सौ रुपए का फर्क आ गया। अब देखा जाए तो इतनी सी बात है, लेकिन यहां पर एक एक्स्ट्रा चीज मिल जाती है फ्री डेडिकेटेड आईपी, जिसका हमें एक्चुअल में जरूरत भी नहीं है, लेकिन फिर भी यहाँ पर प्राइस बढ़ चुका है। तो इसीलिए मैं इसको हाईली रिकमेंड तो नहीं करूंगा, हाँ, लेकिन अगर आपको लगता है कि आपको बहुत गजब का ट्रैफिक आता है आपका, तो उस केस में आप ये वाला प्लान भी ले सकते हैं। तो फिलहाल हम देखेंगे यहाँ पर चॉइस प्लस प्लान और बेसिक प्लान, जिसमें चॉइस प्लस प्लान जो है हाईली रिकमेंड करता हूं मैं, रीजंस आपको आगे बताऊंगा।
अब प्राइसिंग देख लेते हैं, बेसिक 169 और चॉइस 279। अब हम जाएंगे WordPress Hosting में, तो ये रहा WordPress Hosting। अब नीचे आ जाते हैं तो बेसिक 169, चॉइस प्लस 279, इस, इसके बीच में हमें प्लस प्लान भी मिल जाता है, ठीक है। अब प्लस प्लान और चॉइस प्लस का प्लान का बिल्कुल प्राइस बिल्कुल सेम है और चॉइस प्लस प्लान में हमें ज्यादा ऑप्शन देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो इसलिए हम प्लस प्लान की यहाँ पे ज्यादा बात नहीं करते। क्लियर? ये चीज अब आपको देख के कैसा क्या क्या लग रहा है आपको? कभी किसी कंपनी का आपने शेयर्ड होस्टिंग का प्लान और WordPress Hosting के प्लान एक जैसे देखे हैं क्या? पॉसिबल ही नहीं है, क्योंकि WordPress Hosting शेयर्ड होस्टिंग से आप यूं मान के चलो कम से कम 20 से 25 गुना ज्यादा पावरफुल है, ज्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देता है। क्यों? क्योंकि WordPress Hosting का मतलब ये होता है कि आपका यहां पर कोई भी रिसोर्सेस, यानी कि रैम हो गया, इनपुट आउटपुट प्रोसेस हो गया, कोर सीपीयू हो गया, तो ये जो चीजें जो यहां पर लिखी हुई नहीं होती है, ठीक है, लेकिन हर होस्टिंग के अंदर ये होती है, वो लिखना नहीं पड़ता है क्योंकि सबका अंडरस्टूड बात होती है कि रैम तो होगा ही होगा, कोर सीपीयू होगा ही होगा और इनपुट आउटपुट प्रोसेस भी होगा ही होगा। तो वो जो चीजें हैं WordPress Hosting में शेयर्ड नहीं होती है और शेयर्ड होस्टिंग में शेयर्ड होती है, ठीक है। तो इसी वजह से WordPress Hosting कहीं ज्यादा पावरफुल होता है और इसी वजह से इसकी कॉस्टिंग भी बहुत ज्यादा होती है। लेकिन यहां पर प्राइस बिल्कुल सेम रखा गया है, ये सिर्फ Bluehost कर सकता है क्योंकि Bluehost की फाउंडेशन बहुत ही तगड़ी है और यहां पर आगे कॉस्टिंग कम लगती है, है ना। और ऊपर से जब वर्डप्रेस कंपनी खुद रिकमेंड करती है Bluehost को, तो Bluehost का तो सेल्स तो गाइस होना कंफर्म ही है। तो इसीलिए ज्यादा पैसा लाने की जरूरत नहीं है, ज्यादा लोग, लोग जो है खरीदते हैं तो वहां वैसे भी ज्यादा पैसे आ जाएंगे। तो इसलिए जो है हम यूजर्स के लिए इन्होंने सेम प्राइस रखा है, जो कि हमारे लिए देखा जाए तो एक ब्लेसिंग है, हमें ज्यादा अमाउंट पे नहीं करना पड़ता है Bluehost को, ठीक है। हालांकि Bluehost भी ये चीज कर सकती थी लेकिन नहीं कर रही है क्योंकि उनको जरूरत नहीं है, है ना, उनका फाउंडेशन काफी तगड़ा है। तो ये एक बहुत बड़ा रीजन रहता है और यही सबसे एक अच्छी बात रहती है Bluehost की कि आपको यहाँ पर WordPress Hosting शेयर्ड होस्टिंग के प्राइस पे मिल जाती है, ठीक है। तो चलिए अब ये हो गई बात हमारे WordPress Hosting के प्लान्स की। अब हम थोड़ा सा डिटेल में हम प्लान्स को जल्दी चेक कर लेते हैं। यहाँ पर बेसिक प्लान में मिलता है एक वेबसाइट, पचास जीबी का एसएसडी स्टोरेज, अनलिमिटेड बैंडविड्थ। कोई भी, कोई मार्केट में कोई भी आपको अनलिमिटेड बैंडविड्थ सबसे सस्ते प्लान में नहीं देता है Bluehost को छोड़ के, ठीक है। लेकिन गाइस मेरा रिकमेंडेशन कभी हमेशा रहेगा कि यार एक वेबसाइट आपको यहाँ पर होस्ट करने को मिलता है, हर कंपनी आपको सबसे सस्ते प्लान में एक ही वेबसाइट होस्ट करने को देती है, है ना। तो मेरे हिसाब से आपको लेना चाहिए चॉइस प्लस प्लान, क्योंकि यहाँ पर आपको बहुत सारे एक्स्ट्रा फीचर्स भी मिलते हैं और साथ में आपको अनलिमिटेड वेबसाइट मिलता है और अनलिमिटेड एसएसडी स्टोरेज मिलता है और अनलिमिटेड बैंडविड्थ भी मिल जाता है, ठीक है। तो बैंडविड्थ तो अनलिमिटेड है ही है, एसएसडी स्टोरेज भी अनलिमिटेड मिल जाता है और अनलिमिटेड वेबसाइट, जितने चाहे उतने वेबसाइट आप इसमें होस्ट कर सकते हो, कोई लिमिट नहीं है।
कोई भी लिमिट नहीं है इसमें, ठीक है। और रिक्वायरमेंट होती है, सही में सबको रिक्वायरमेंट होती है। अगर आप एक होस्टिंग खरीदते हो, एक डोमेन आपको फ्री में मिल जाता है, उसके बाद आप थोड़े टाइम बाद आप सोचते हो कि एक और डोमेन ले लेते हैं, एक और डोमेन ले लेते हैं और उन सबको जोड़ देते हैं, मतलब अलग-अलग डोमेन नेम से अलग-अलग जगहों पर अपनी वेबसाइट को रैंक कराते हैं, ज्यादा ट्रैफिक लाते हैं। क्यों? क्योंकि कहते हैं ना कि आप एक दुकान से ज्यादा कमाने की कोशिश मत करो, एक ही एरिया में चार पांच दुकान खरीद लो, किसी भी दुकान में कस्टमर जाएगा सब हमारे पास आएंगे, मतलब सारा पैसा जो है अपने पास आएगा। तो दुकान बढ़ाओ, है ना, ये एक सबसे बढ़िया चीज होती है। फ्लिपकार्ट का क्या होता है, फ्लिपकार्ट ने मिंत्रा को खरीद लिया, फ्लिपकार्ट अपने आप तो था ही, फ्लिपकार्ट ने मिंत्रा को भी खरीद लिया, फ्लिपकार्ट को किसने, वॉलमार्ट ने खरीद लिया, ठीक है। तो फ्लिपकार्ट का पैसा भी और वॉलमार्ट का पैसा भी किसके पास जा रहा है, सॉरी फ्लिपकार्ट और मिंत्रा का पैसा किसके पास जा रहा है, वॉलमार्ट के पास। तो दुकानें बढ़ाओ। तो लोग क्या करते हैं, सभी जने, मैं खुद भी यही करता हूँ, होस्टिंग एक ले लेता हूँ, अलग अलग डोमेन्स कनेक्ट कर देता हूँ, तो पैसा भी बचता है, ठीक है, और अलग अलग दुकानें भी आ जाती है। किस कोई भी वेबसाइट कहीं भी रैंक हो जाए, हमारे किस्मत से भी कहीं भी रैंक हो जाए, धंधा तो हमारा ही चल रहा है, है ना, पैसा हमारे पास ही आ रहा है, तो वो चीज जो है सभी जने करते हैं। तो इसलिए आप भले ही आज, आज सोच रहे होंगे कि आपको एक ही वेबसाइट चाहिए, लेकिन गाइस दो हफ्ते तीन हफ्ते बाद आपको लगेगा कि यार एक और डोमेन ले लेते हैं, दो और डोमेन ले लेते हैं, चार और डोमेन ले लेते हैं, तो ये चीज रहता है। तो इसीलिए मैं हाईली रिकमेंड करूंगा चॉइस प्लस प्लान। और इसका एक और खास बात यह है कि यहां पर आपको हर प्लान में क्लाउडफ्लेयर का प्रीमियम सीडीएन भी मिल जाता है। अब इससे क्या होता है, क्लाउडफ्लेयर आपके वेबसाइट की स्पीड को 20 गुना और बढ़ा देता है, है ना। तो क्लाउडफ्लेयर के बारे में मैंने हर वीडियो में एक्सप्लेन किया, इसलिए आज इस वीडियो में अलग से एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूं। लेकिन क्लाउडफ्लेयर जो है, इतना समझ लो क्लियरली, जो बिगिनर्स है उनके लिए मैं क्लियरली बता रहा हूं कि क्लाउडफ्लेयर सिर्फ आपके वेबसाइट की स्पीड को 20 गुना और बढ़ा देता है, ठीक है। WordPress Hosting की वजह से ऑलरेडी 25 गुना स्पीड बढ़ चुकी है, ऊपर से 20 गुना और बढ़ जाएगा तो 45 टाइम्स जो है आपकी स्पीड बढ़ जाती है, है ना। तो यहां पर आपको इसके अलावा मिल जाता है डोमेन प्राइवेसी, बाकी सारी चीजें तो आपको हर प्लान में मिल जाएगा। यहां पर आपको डोमेन प्राइवेसी मिलेगा, यानी कि कोई भी पता नहीं लगा पाएगा कि आपका डोमेन किस नाम से रजिस्टर्ड है। अब आया मेरा favourite daily website backup. Guys देखो, मैंने शुरू में बताया था मेरे पास 128 वेबसाइट है, सबका बैकअप मैं खुद से नहीं ले सकता। हाँ शेड्यूल कर सकता हूं, लेकिन शेड्यूल करने में भी तो कितना टाइम लगेगा, है ना, ठीक है। और सब कुछ अलग-अलग रिमोट एरिया में रखना बहुत, बहुत ज्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाता है। तो ऐसे में क्या है कि Bluehost जो है हमारा होस्टिंग खुद लेकर रखता है, हर रोज, हर रोज का बैकअप जो है लेकर रखता है। जब भी कोई दिक्कत हो, हमें कुछ भी ध्यान रखने की जरूरत नहीं है, बैकअप की कोई टेंशन नहीं लेना, कुछ भी नहीं करना है। जिस दिन हमारे साइट में कोई प्रॉब्लम आई, पिछले दिन का रिस्टोर कर लो। सिंपली करना क्या है, आपको अपने होस्टिंग अकाउंट में जाना है, यहाँ पर Bluehost में गए, लॉगिन में गए, लॉगिन में करने के बाद आपको यहाँ पर अपना डोमेन नेम एंटर करना है, ठीक है। जैसे कि मेरा जो डोमेन नेम है वो है आ, एक अभी जो लेटेस्ट मैंने अभी अभी एक वीडियो बनाया था कि कैसे परचेस करते हैं, ठीक है, होस्टिंग कैसे परचेस करते हैं Bluehost का, तो उसके अंदर मैंने जो है ये वाला डोमेन लिया था और मैं आपको जो है इसका पैनल दिखा देता हूं। अगर आपको भी सीखना है कैसे परचेस करना है तो मैंने यूट्यूब पर ये जो वीडियो बनाया how to buy WordPress hosting from Bluehost, ठीक है, ये रहा ये वीडियो, ये वाला वीडियो आप देख सकते हो, छह ही दिन हुए इसको अपलोड किए हुए, तो अब आप इस वीडियो को देख के समझ समझ सकते हो। इस वीडियो में मैंने यही वाला डोमेन परचेस किया था जो मैं आपको अब दिखाने वाला हूं। ये देखिए W W W dot Leena Abhishek dot com, ठीक है, ये वाला डोमेन मैंने परचेस किया है। हम जाएंगे मैनेज साइट पे और मैं आपको यहाँ पे दिखाता हूँ हमें क्या क्या मिलता है। ये मिल जाता है हमें क्लाउडफ्लेयर सीडीएन जिसकी हम बात कर रहे थे। सिक्योरिटी में हमें मिल जाता है साइट लॉक और ये सब चीजें जो हमें यहाँ पर एसएसएल सर्टिफिकेट और ये हो गया, और एनफोर्स एचटीटीपीएस हमने इसको ऑन कर देता हूं मैं, ठीक है। एसएसएल सर्टिफिकेट हमें मिल जाता है और हमें यहाँ पर क्लाउडफ्लेयर सीडीएन भी देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो है ये प्रीमियम क्लाउडफ्लेयर सीडीएन हमें देखने को मिल जाता है। तो ये सब चीजें जो है हमें यहाँ पर मिल जाती है। तो ये सब चीजें आप यहाँ पर क्या के चेक कर सकते हो। सी पैनल है, ठीक है, एडवांस पे जैसे आप क्लिक करोगे सी पैनल आपका ओपन हो जाएगा, ठीक है। बता देता हूं मैं आपको कि लाइसेंस सी पैनल यहाँ पर आपको मिलता है, ठीक है। तो ये रहा आपके सामने लाइसेंस सी पैनल, तो ये भी हो गया। तो गाइज ये इस तरीके से जो है आपका पोर्टल आप ओपन कर सकते हो और आप सब चीजें यहाँ पे चेक कर सकते हो। और यहाँ पर आपको बैकअप्स का भी ऑप्शन मिल जाएगा, मैं आपको दिखा देता हूँ। आ, ये रहा मैनेज साइट और ये देखिए आपको यहाँ पे बैकअप्स का भी ऑप्शन मिल जाता है। तो ये सारी चीजें जो है आपको एक ही जगह मिल जाता है, आपको सारा बैकअप और रिस्टोर करना होगा और कुछ भी आपको करने की जरूरत नहीं है, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टेप पे आते हैं जो कि है आ, बहुत ही एक बड़ी चीज रहती है कि आपको यहाँ पर एक bluehost का एसईओ टूल भी मिलता है जो कि योस्ट एसईओ है, यानी कि योस्ट एसईओ का प्रीमियम प्लगइन आपको बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट मिल जाता है। इसके अलावा स्टेजिंग साइट मिलती है आपको, मल्टीपल साइट मैनेजमेंट मिल जाता है, ठीक है। बाकी चीजें इतना कोई इंपॉर्टेंस रखती नहीं है, लेकिन हाँ daily website backup, domain privacy और योस्ट एसईओ का प्रीमियम टूल और स्टेजिंग साइट और मल्टी साइट मैनेजमेंट, ये सब चीजें बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंस रखती है, ठीक है गाइज। तो ये प्लान जो है सबसे बेस्ट प्लान है चॉइस प्लस। आप कभी भी लेते हो तो चॉइस प्लस प्लान लो, और तीन साल के लिए ज्यादा सस्ता पड़ता है, है ना। तीन साल के लिए लोगे तो आपको और भी ज्यादा सस्ता पड़ेगा, तो आप वो चीज कर सकते हो। कोई भी प्लान लो तीन साल के लिए लो, क्योंकि आपको ज्यादा सस्ता वही पड़ेगा। ये मेरी रिकमेंडेशन है, बाकी आपके हाथ में है, आपको जितना पे करना है आप उस हिसाब से करोगे, मुझे पता है, लेकिन मैं अपनी रिकमेंडेशन आपको बता रहा हूँ, ठीक है। तो ये चीज हो गई। अब बात कर लेते हैं रिन्यूअल की कॉस्ट। गाइस देखो यहाँ पर बेसिक प्लान का जो रिन्यूअल होता है वो तीन सौ रुपए में होता है, प्लस प्लान का चार सौ में और चॉइस प्लस पांच सौ में। रुक जाओ गाइस, मैं आपको डिस्काउंट लेने का तरीका बता रहा हूं। <laughs> तो डिस्काउंट लेने का तरीका है कि आप क्या करो कि जब भी तीन साल खत्म होने वाले होंगे आपके, तो एक महीने पहले, ठीक है, एक महीने पहले कॉल करो bluehost को और बोलो कि आपके रिन्यूअल का टाइम हो रहा है और आपको डिस्काउंट चाहिए, तो आपको वो लोग डिस्काउंट देंगे, क्योंकि होस्टिंग के बिजनेस में पैसा आता है, जो प्रॉफिट आता है वो रिन्यूअल के टाइम पे आता है, ठीक है। तो किसी भी यूजर को वो जाने नहीं देंगे, वो आपको रिक्वेस्ट जो है आपको डिस्काउंट देंगे और डिस्काउंट आपको मिलेगा कि जिस प्राइस में आपने खरीदा है उस प्राइस में आप रिन्यू कर सकते हो। यानी कि आपको ना तो तीन सौ रुपए की फिक्र करनी है, ना ही चार सौ की, ना ही पांच सौ की, आपको जो प्राइस में आपने परचेस किया आपको वही उसी प्राइस में रिन्यूअल मिल जाएगा।
ठीक है गाइस, तो ये थी सारी कहानी best WordPress hosting provider की, जो कि है Bluehost. ठीक है तो उम्मीद है कि सारी चीजें आपको क्लियर हो गई होगी। मैं कोशिश करूंगा कि अगर मुझे याद रहा तो इस वीडियो का जो लिंक है मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, ताकि आपको परचेस करने में और पूरा साइट सेटअप करने में, जैसे हम फोन खरीदने जाते हैं तो पूरा पूरा फोन सेट करके देते हैं ना, तो वो सेटअप करने में आपको कोई दिक्कत ना आए, तो इसलिए इस वीडियो का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन दे दूंगा। अगर इन केस मैं भूल गया तो आप यूट्यूब पे ये सर्च कर सकते हो how to buy WordPress hosting from Bluehost, और आप इस वीडियो को देख सकते हो। ठीक है, तो उम्मीद है कि वीडियो पसंद आ गया आया होगा, और कुछ भी डाउट है तो आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हो, और पसंद आया है तो लाइक कर देना, क्योंकि गाइस आपके लाइक से आगे और वीडियोस बनाने की मोटिवेशन मिलती है। और अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर ले, और उसके बाद जो पास में बेल आइकन है उसको क्लिक कर लें ताकि आपको आगे भी नोटिफिकेशंस मिलते रहे। तो दोस्तों आज की वीडियो से इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।
तो दोस्तों उम्मीद है वीडियो को पसंद आया होगा, पसंद वीडियो को लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए, और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल मत भूलिए, इसमें आने वाले हर वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेंगे। तो दोस्तों आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।